हेलो दोस्तों, PV Productions में आपका फिर से स्वागत है आज हम बात करेंगे Paytm Payments Bank जो की में में लाँच हुआ था और अब जाके पब्लिक के लिए रिलीज हुआ है पहले वो सिर्फ Employees और Associates के लिए था बेटा वर्जिन में था अब वो पब्लिक के लिए लाँच चुका है तो चलिए उसके बारे में बात करते हैं So Paytm ने Payments Bank खोल दिया है सब के लिए पब्लिक के लिए आपको जश्ट क्या करना है इनका नया वर्जिन आ है Paytm App का 6.0 जो की अभी अभी अवेलेबल है Play Store और iOS Apps में आप वहाँ जाके इंस्टॉल कर सकते हैं और यह सिर्फ एक्टिवेट होगा आपके एप से आप वेबसाइट पे जाके Paytm के अपना Payments Bank एक्टिवेट नहीं कर सकते So आपको करना क्या होगा आपको एप डॉनलोड करना है वापिस अपडेट करना है और उसमें अपने आप आपको पॉपप आएगा option आएगा कि आपको Payments Bank खोलना है तो आप प्रोसीड दबाईएगा फिर उसमें option आएगा कि आपको आधार का details देनी है आपका pen card number देना है और आपका address देना है फिर एक बंदा आपका Paytm से representative वहाँ आएगा verify करेगा आपके documents उसके बाद आपका Payments Bank account खोल जाएगा मेरे case में मेरा Payments Bank पहले से verified था मेरा Paytm पहले से verified था इसलिए मेरा account खोलने में कोई दिक्कत नहीं हुई अगर आपका भी पहले से Paytm verified है तो आपको जस्ट आपका proceed करना है Payments Bank के लिए और आपका activate हो जाएगा आप देख सकते हैं यह wallet है और savings account दोनों है मतलब कि wallet को अभी खतम नहीं किया गया अभी वो भी है तो आप दोनों चीज़ यूज़ कर सकते हैं savings account में आपको 4% interest rate मिलेगा और इसका सबसे ज़्यादा maximum balance आप 1 lakh रख सकते हैं जैसी आपका 1 lakh से उपर होगा वो अपने आप automatically fixed deposit बना देगा आपके लिए और minimum balance 0 है मतलब आप 0 पर भी खोल सकते हैं account और इसमें 0 fee online transaction मतलब कोई fee नहीं लगेगा आपका online transactions पे और इसमें आपको एक virtual debit card मिलेगा R.U.Pay का मैं इसके लिए भी एक video बनाऊँगा कि R.U.Pay, Visa, Mastercard में क्या difference होता है अच्छा अब बात करते हैं कि इसके क्या क्या और feature है इसमें आपको checkbook और demand draft आगे आने वाले समय में services launch करेंगे ये अभी बहुत ही beta phase में है इनका कोई store नहीं है, कुछ नहीं है आपको सिर्फ Paytm app पे ही ये सारा कुछ कर सकते हैं मतलब savings account को transaction है सब कुछ देख सकते हैं, सिर्फ Paytm app पे और Paytm में ये भी बताया है कि जो पैसे इसमें deposit होंगे तो वो सारे government bonds में लगेंगे जिससे जो interest rate आएगा आपको मिलेगा आपको तो पता ही होगा कैसे bank काम करते हैं सो ये मतलब national development के लिए ही काम आएगा आपका deposit किया हुआ पैसा सो बहुत अच्छी बात है कुछ नया लेकिया है Paytm Payments Bank आपको मैं बता दूँ Payments Bank में सबसे पहले आने वाला था ATL ATL था सबसे पहला जिसका tie-up हुआ था KOTAK महिंद्रा से और उसका interest rate है 7.25% और दूसरा आया India Post Payments Bank जिसका tie-up हुआ Punjab National Bank के साथ तीसरा आया अब ये Paytm Payments Bank जिसका tie-up हुआ कि वो इतना कुछ सोच रहा है आगे करने के लिए लेकिन मेरे साब से मुझे कुछ interesting नहीं लगा Paytm का ये Payments Bank क्योंकि बहुत limitations है आपको अगर इसमें पैसे add भी करने है न तो आपको IMPS या NFT से किसी bank से इसमें transaction करने होंगे इसका मतलब है कि आप directly इसमें add नहीं कर सकते किसी तरह से आपको पहले जाना होगा IMPS, NFT करना होगा अपने bank के website से और फिर इसके bank में पैसे जाएंगे समझ में नहीं आ रहा है मुझे क्या है ये बड़ा जीब है में भी आगे future में कुछ इसमें करेंगे changes बस यही था आज के लिए मुझे उमीद आपको यह वीडियो पसंद आया होगा हमाई और वीडियो देखने के लिए प्लीज हमें like कीजिए, subscribe कीजिए और share कीजिए घन्यवाद